भारत में सरकारी स्कूलों की हालत किसी से छुपी हुई नहीं है। कहीं अध्यापक पढ़ाने नहीं आते हैं तो कहीं छात्र ही पढ़ने नहीं पहुंचते हैं। तमाम स्कूलों के भवन इतनी बुरी हालत में है कि पुरातत्व विभाग उसे सहेज सकता है। मिड डे मील का भी बुरा हाल है। ऐसा ही एक स्कूल है jharkhand के गोड्डा जिले में, और इस स्कूल की पोल खोली वहीं के एक पूर्व छात्र ने, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। गोड्डा जिले में महगामा ब्लॉक है, जहां भीखियाचक के एक नन्हे रिपोर्टर ने अपने इलाके के सरकारी स्कूल की पोल खोलकर रख दी है। इसी स्कूल में पढ़ने वाले एक पूर्व छात्र ने रिपोर्टर की भूमिका निभाते हुए स्कूल की समस्याओं का वीडियो बनाया।
मेरा नाम सरफराज खान है। आप देखिए jharkhand गोड्डा। अब मैं बताता जा रहा हूँ मैं कहाँ पहुँचा हूँ। तो अब देखिए उत्क्रमित प्राथमिक विद्यालय भिकियाचक में पहुँचा हूँ। इसका मकसद क्या हुआ, मैं आपने कहा ये देखिए आप दिखाए कैमरा मैन इधर, जैसे कि मैं बता जा रहा हूँ स्कूल खुल के घर में सो गया है, खाली हाजिरी बनाने आता है इस स्कूल में।
इस नन्हे रिपोर्टर ने माइक की जगह कोल्ड ड्रिंक की एक खाली बोतल का इस्तेमाल किया, जिससे बारह साल के सरफराज ने स्कूल की बदहाली सामने ला दी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर अब खूब वायरल हो रहा है। वीडियो में सरफराज स्कूल में घूम घूम कर बता रहा है कि स्कूल में ना टॉयलेट है, ना ही पानी पीने की व्यवस्था। इतना ही नहीं, इस नन्हे रिपोर्टर ने शिक्षकों की मनमानी भी बताई। कहा, शिक्षक हाजिरी लेकर गायब हो जाते हैं। वहीं वीडियो वायरल होने के बाद स्कूल के शिक्षक मुश्किल में आ गए, जिसके बाद वे छात्र के घर जाकर उसके परिवार को धमकाने लगे। सरफराज का आरोप है कि इस वीडियो के सामने आने के बाद स्कूल के शिक्षक ने घर पहुंचकर उसकी मां को धमकाया। शिक्षक ने उन्हें कहा कि अपने बेटे को समझा दो, नहीं तो थाने में शिकायत कर देंगे। वीडियो में सरफराज स्कूल के सभी हिस्सों में जाता है। वो वीडियो बनाते हुए शौचालय की तरफ जाता है, फिर सरकार पर सवाल उठाते हुए कहता है कि ये कैसी व्यवस्था है, स्वच्छ भारत अभियान चल रहा है, लेकिन सरकार क्या कर रही है।
कि इस स्कूल में लेटरिन का व्यवस्था नहीं है, क्यों नहीं है ये बता रहा हूँ कि इस स्कूल में लेटरिन का व्यवस्था करना चाहिए। क्या कर रहा है सरकार? ये देखिए क्या क्या है लेटरिन में। अब देखिए यह है लेटरिन, कैसा है स्वच्छ भारत अभी चल रहा है अभियान, तो कैसा ये स्कूल है, बच्चे को बाहर भेजते हैं, कैसा है स्वच्छ भारत किसा कहते हैं हम लोग। और देखिए हम कैमरा मैन इधर दिखाइए, चापाकल भी अभी तक कोई नहीं हुआ है, चापाकल में अभी कोई नहीं हुआ है। देखिए पानी पीने व्यवस्था कहाँ आते हैं बच्चे लोग।
कैंपस में घनी घास को दिखाते हुए वो कहता है कि देखिए कि स्कूल में जंगल है। वो आगे सरकार से निवेदन करते हुए कहता है, इस स्कूल की व्यवस्था ठीक करें। स्कूल के लिए पैसे आते हैं लेकिन रिपेयरिंग नहीं करवाई जाती है। अभी पौने एक बज रहा है, लेकिन देखिए कि एक भी टीचर नहीं है। वीडियो बनाने के पीछे मकसद पूछे जाने पर सरफराज ने कहा कि जब मैं यहाँ पढ़ता था तब भी यही हालात थे, पढ़ाई नहीं होती है, कोई सुविधा नहीं थी। अब मेरे छोटे भाई इस स्कूल में पढ़ते हैं, इसलिए उसने वीडियो बनाकर वायरल किया है ताकि कुछ सुधार हो सके।
ब्यूरो रिपोर्ट, aajkikhabar।